अमरनाथ भगवान की जय। अमरनाथ गुफा बहुत ऊपर पहाड़ियों में, हिमालय पर्वत में लगभग 12,700 फीट की ऊंचाई पे है। भगवान शिव ने अमरनाथ गुफा एक विशेष कारण से चुनी थी, क्योंकि भगवान एक विशेष प्रयोजन पूर्ण करना चाहते थे अमरनाथ गुफा में, जो बहुत दूर है, साधारण यात्रियों से, साधारण जनता से बहुत दूर है। आज भी दर्शन करने के लिए बहुत लंबी यात्रा करके जाना पड़ता है। तो हुआ क्या था, एक बार भगवान शिव देखे कि माता पार्वती बहुत दुखी हैं और बहुत नाराज हैं, भगवान शिव की तरफ देख भी नहीं रही। भगवान शिव ने माता पार्वती से पूछा, आप इतनी दुखी क्यों हैं? माता पार्वती ने बोला, मैं देखती हूं कि आप अमर हैं, आपको बार बार जन्म नहीं लेना पड़ता। जैसे हम सुने हैं भगवान शिव पहले विवाह किया सती से, लेकिन सती ने देह त्याग किया, बाद में पार्वती के रूप में आई। तो माता पार्वती बोलती हैं, मुझे बार बार जन्म लेना पड़ता है, मैं अमर नहीं हूं, आप अमर हैं। ऐसा कुछ कीजिए कि मैं भी अमर हो जाऊं। इस प्रकार से पार्वती बहुत दुखी थी कि मैं अमर क्यों नहीं हूं, शाश्वत काल के लिए मैं भगवान शिव के साथ में क्यों नहीं रह सकती। तो जब भगवान शिव से उन्होंने यह प्रश्न पूछा, भगवान शिव बोले, मेरा अमरत्व, जो मेरा इमॉर्टैलिटी है, मेरी मृत्यु नहीं होती, वो किस कारण से है? क्योंकि मैंने अमर कथा का पान किया है, अमर कथा सुनी है, अमर कथा के प्रभाव से मुझे ये अमरत्व प्राप्त हुआ है। भगवान शिव ने ये बात बोली और उसके बाद चुप हो गए, क्योंकि वो देखिए कोई बहुत रहस्य है तो इंसान पूरी बात तब तक बताता नहीं है जब तक सामने वाला पात्र पूर्ण रूप से इच्छुक या क्वालिफाइड ना हो। माता पार्वती ने बहुत जोर दिया कि मुझे भी अमर कथा सुननी है। उनके बहुत जोर देने के बाद जब भगवान शिव ने सोचा कि हाँ सुनानी चाहिए, भगवान शिव ने सोचा कि उचित स्थान होना चाहिए। <clears throat> अभी हम कैलाश पर्वत पे हैं और कैलाश पर्वत पे कहीं अनेक ऋषि, अनेक उनके जो एसोसिएट्स हैं भगवान शिव के, अनेक लोग आते रहते हैं, एकांत नहीं है। और जो योग्य नहीं है उसको हम ये कथा नहीं सुनाना चाहेंगे। उसके लिए योग्यता होनी चाहिए, प्यूरिटी होनी चाहिए, पवित्रता होनी चाहिए। तो भगवान शिव बोले यहां तो नहीं करेंगे। उन्होंने आंखें बंद करी, ध्यान लगाया। उन्होंने देखा एक सुंदर गुफा है, उस गुफा में जाना चाहिए जो यहां से काफी दूर है। मतलब तो अभी कैलाश पर्वत पे थे, बोले हिमालय में एक सुंदर गुफा है, उस गुफा में हमको जाना चाहिए। तो भगवान शिव माता पार्वती को लेके इस गुफा में जाने के लिए सबसे पहले कश्मीर में एक स्थान है पहलगांव, वहां पे आ गए। और क्योंकि भगवान शिव का वाहन है नंदी, नंदी वहां पे आए। नंदी को भगवान शिव ने पहलगांव में एक गार्ड के रूप में, एक चौकीदार के रूप में, एक सेवक के रूप में वहां पे उनको बिठा दिया कि हम गुफा में जा रहे हैं, जो यहां से काफी लंबी यात्रा है, गुफा है, वहां तक कोई आना नहीं चाहिए।
इसलिए यात्रा का एक सिद्धांत यह भी है कि जो लोग अमरनाथ यात्रा को जाते हैं, वो अक्सर पहलगांव उतर के वहाँ से पदयात्रा प्रारंभ करते हैं। और क्योंकि नंदी को वहाँ पे एक गार्ड के रूप में नियोजित वहाँ पे उनको बिठाया, नंदी को प्रेरणा दी ये सेवा करने की, इसलिए उस स्थान को बैलगांव भी बोलते हैं। हाँ, बैलगांव, पहलगांव। तो वहाँ से जो यात्रा शुरू हुई और केवल नंदी को ही नहीं बिठाया, रास्ते में कई स्थानों पे भगवान शिव ने कई लोगों को बिठा दिया। भगवान शिव ये पक्का करना चाहते थे कि गुफा तक कोई पहुँच ना पाए। तो भगवान शिव के पास चंद्रमा है, हम पहले ये कथा कर चुके हैं, उनके शीश पे चंद्रमा धारण है। तो एक जगह पे भगवान ने चंद्रमा को बिठा दिया, सोमदेव को। उस स्थान को चंदनवाड़ी बोलते हैं। उससे थोड़ा आगे गए, भगवान ने चंदनवाड़ी के बाद, चंदनवाड़ी के बाद वसुकी नाग को वहाँ बिठा दिया और वहाँ पे जहाँ बिठाया उस तालाब को शेष नाग तालाब बोलते हैं। थोड़ा आगे गए, वहाँ पे महागुणा पर्वत था और जब महागुणा पर्वत पे गए, वहाँ पे गणेश जी को बिठाया देखभाल करने के लिए कि कोई आगे नहीं आना चाहिए, पूरा पक्का सिक्योरिटी था। उसके आगे गए तो पंच तारिणी स्थान है, वहाँ पे पंचभूतों को बिठा दिया, पंचभूत। और उसके बाद जब भी वो गुफा के सामने आए तो उन्होंने वहाँ पे ही अपने एक रुद्र रूप कालाग्नि को स्थापन किया और उसके बाद गुफा के आसपास अग्नि, वहाँ पे अग्नि का व्यवस्था कर दिया, चारों तरफ़ आग जला दी। और उसके बाद गुफा में गए, एक डियर स्किन बिठाया और उसके ऊपर भगवान शिव माता पार्वती के साथ बैठ गए और माता पार्वती को पूरा अमर रहस्य, मृत्यु रहस्य, पूरी अमर कथा सुनाई। क्योंकि माता पार्वती को था मुझे भी अमरत्व प्राप्त करना है। और वहाँ पे जिस जगह पे ये अमर कथा सुनाई वो हो गई अमरनाथ गुफा। और उस अमरनाथ गुफा में भगवान शिव ने एक शिवलिंग बनाया वहाँ पे, और वो शिवलिंग बर्फ का बनता है। और वो चंद्रमा, जैसे हम जानते हैं अमावस से पूर्णिमा, पूर्णिमा से अमावस, पंद्रह दिन घटता है, पंद्रह दिन बढ़ता है। उसके साथ ही ये शिवलिंग का साइज भी बढ़ता और घटता है। और विशेष रूप से जो श्रावण मंथ में पूर्णिमा आती है, जिसे बलराम पूर्णिमा या रक्षाबंधन का दिन होता है, उस दिन ये शिवलिंग की हाइट सबसे ज्यादा होती है, सिक्स फीट हो जाती है। और उसी शिवलिंग की गुफा में दो और लिंग, लिंगम है, एक माता पार्वती का, एक गणेश जी का। तो इस प्रकार से ये बड़ा सुंदर स्थान है अमरनाथ गुफा का, और बहुत ही सुंदर तीर्थ स्थान, रोमांचक तीर्थ स्थान है, जहाँ पे भगवान शिव की आराधना होती है। और बोलते हैं जब जो लोग अमरनाथ जाते हैं, जो भाग्यशाली यात्री हैं, उनको हो सके तो दो ऐसे कबूतर की जोड़ी उनके दर्शन होते हैं। वो दो कबूतर की जोड़ी कहीं ना कहीं आसपास मंडराते हैं, वो भ्रमण करते हैं और ये ये अमर हैं। तो ये कबूतर कहाँ से आ गए? क्योंकि भगवान शिव ने तो पूरा आयोजन किया था, कोई भी गुफा में प्रवेश नहीं करना चाहिए, लेकिन जिस स्थान पे वो बैठे थे गुफा के अंदर, उसके अंदर उनके आसन के पास ऑलरेडी दो कबूतर के दो अंडे पड़े थे। वो शिव जी ने ध्यान नहीं दिया कि शिव जी गुफा में प्रवेश करने के बाद ऐसे ध्यान में चले गए और माता पार्वती को अमर कथा सुनाने लगे। तो वो जो दो अंडे थे, उनमें से जो दो कबूतर जन्म ले लिए और अमर कथा को सुन लिए, वो भी अमर हो गए। तो अमर कथा बड़ी ही सुंदर कथा है और अमर कथा अमर, अमरनाथ गुफा की ये महिमा है। तो जहाँ भगवान अमरनाथ के नाम से जाने जाते हैं, अमर कथा को सुनाया माता पार्वती को, भगवान शिव का एक और नाम है नीलकंठ। इस पे भी मैं छोटी सी बात बोलना चाहूँगा, पहले हम चर्चा किए हैं इस बारे में, इसी श्रृंखला में। नीलकंठ क्यों है? क्योंकि जब समुद्र का मंथन हुआ तो भगवान शिव के को बुलाया गया, सभी देवता पहुँच गए भगवान शिव के पास कि मंथन में से जहर निकला है, कृपया इस जहर को आप ग्रहण कर लीजिए। तो भगवान शिव ने बड़ी खुशी खुशी उनको मालूम है कि सबसे उत्तम जो उपासना मानी जाती है वो कष्ट जीवों के जो कष्ट में है उनके दुख को दूर करना। लेकिन उन्होंने माता पार्वती से विनती करी, पूछा कि क्या हम इसको ग्रहण कर सकते हैं? तो जब उनको पूछा गया तो उनको बोला हाँ करिए। तो जब भगवान शिव उस जहर को पी रहे थे तो माता ने भगवान शिव का कंठ इस प्रकार से पकड़ लिया कि उनका जो जहर है वो उनके पेट तक, उनके शरीर तक ना पहुँच पाए। और वो जो जहर था उसके प्रभाव से नीलकंठ नाम हो गया। भगवान ने, भगवान शिव ने उस जहर को ग्रहण करने से पहले मंत्र जाप किया और पूरा शक्ति, इस शक्ति पे आवाहन किया कि कैसे वो उस जहर को समा सकें। तो नमत्राय मंत्र उन्होंने जाप किया भगवान शिव ने, नीलकंठ नाम हो गया। अभी यहाँ से जो एक कथा है हम बताना चाहेंगे छोटी सी। भगवान शिव ने जहर तो पी लिया, लेकिन देवता और जो असुर थे वो समुद्र मंथन में इतनी तेजी से, इतने उत्साह से लगे थे, उन्होंने शिव जी को धन्यवाद ही नहीं बोला कि आपने इतनी बड़ी सहायता करी और निकल गए वहाँ से मंथन का कार्य आगे बढ़ाने के लिए, क्योंकि उनको तो अमृत चाहिए था। तो जब वो आगे निकल गए कि हमें मंथन से अमृत चाहिए, बाद में कुछ समय बाद उनको ध्यान में आया कि शिवजी ने जहर पिया, हमने शिवजी को thanks भी नहीं बोला, धन्यवाद नहीं किया, कृतज्ञता अर्पण नहीं किया। तो कभी-कभी हम रजोगुण में अपने फल के लिए इतनी लालची हो जाते हैं कि रास्ते में जिस जिसने सहायता किया उनके प्रति कृतज्ञता अर्पण नहीं करते।
तो उनमें से जब भी जब भी देवता लोग जब भगवान शिव के पास गए कि माफ करना, हमने तो आपको thanks भी नहीं बोला, ग्रेटिट्यूड अर्पण नहीं किया, कृतज्ञता नहीं की, भगवान शिव ने बोला मुझे आपने कृतज्ञता अर्पण किया कि नहीं किया उससे मुझे फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि मेरा तो धर्म है दूसरों के कष्टों को कम करना और उसके लिए मैं किसी भी हद तक जाने को तैयार हूं। और मेरे लिए मेरे भगवान विष्णु को प्रसन्न करने का ये सबसे बड़ा मार्ग है, तो इसलिए मुझे कुछ फर्क नहीं पड़ता, ये सेवा करना ही मेरे लिए सबसे बड़ी संतुष्टि है। और नीलकंठ भगवान देवताओं को दिखाना चाहते थे कि सच में मैं बिल्कुल भी नाराज नहीं हूं, ये दिखाने के लिए बड़े आनंद से भगवान शिव ने संध्या शिव तांडव नृत्य किया। संध्या शिव तांडव क्यों है, संध्या क्यों? क्योंकि ये उस दिन त्रयोदशी का दिन था और त्रयोदशी के दिन को शाम को साढ़े चार और छह बजे के बीच में, ये जो डेढ़ घंटे में दो मुहूर्त आते हैं, उस समय भगवान शिव ने तांडव नृत्य किया, संध्या शिव तांडव, बड़े आनंद में नृत्य किया। सब समझ गए कि शिव जी हमसे क्रोधित नहीं है और हमें माफ कर दिया है, जबकि हम उनको thanks बोलना भूल गए थे। तो ये बड़ी सुंदर कथा है नीलकंठ भगवान की कि कैसे उन्होंने अपने भक्तों के कष्ट दूर करने के लिए ये नृत्य किया। और इसीलिए ये जो ये जो काल होता है त्रयोदशी को, ये शाम का समय जिस समय भगवान नृत्य किए, इसको बहुत विशेष मानते हैं। और शिव के भक्त विशेष रूप से इस समय भगवान शिव से प्रार्थना करना, उनकी आराधना करने को बहुत महत्व देते हैं, क्योंकि इस समय भगवान शिव बड़े आनंद में होते हैं और हमारे जिंदगी के, हमारे जीवन के सारे के सारे दोष हर लेते हैं। इसीलिए ये जो विधि है इस समय भगवान से प्रार्थना करना, त्रयोदशी की जो विधि है ये, इसे प्रदोषम बोलते हैं, क्योंकि दोषों को हर लेते हैं। जैसे भगवान शिव ने जहर पी लिया और देवताओं से गलती हो गई, उसको भी हृदय पे कोई बहुत गहराई में नहीं लिया, माफ कर दिया। ऐसे ही भगवान शिव हमारे दोष हर लेते हैं और इसलिए भक्त लोग नीलकंठ से इस समय प्रार्थना करते हैं कि हमारे जीवन के दोष पाप सब हर लो, ताकि हम अपने जीवन के लक्ष्य में कामयाब हो सकें। तो ये बड़ी सुंदर दो कथाएं हैं अमरनाथ की और भगवान नीलकंठ की। हरे कृष्णा।